फ्री क्लासेस में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है बच्चों। आज मैं आपको YAMINI ROY का वन लाइनर प्रश्न स्तंभ कलाकार से पढ़ाऊंगी। तो देखिए YAMINI ROY के बारे में मैंने आगे जो है रीता प्रताप की बुक से आपको बताया है बच्चों, इनके सारे क्वेश्चन आंसर जितने भी वहाँ बन सकते हैं, लेकिन कुछ यहाँ कुछ पुस्तकें जो हैं जो अलग प्रश्न बनाती हैं। देखिए YAMINI ROY, YAMINI ROY का जन्म कब और कहाँ हुआ है बच्चों, यहाँ ऊपर लिखा हुआ अठारह सौ सत्तासी से उन्नीस सौ बहत्तर, ठीक है, जन्म यहाँ है और अठारह सौ सत्तासी बेलियातोड़ ग्राम, जिला बांकुरा, पश्चिम बंगाल। साथ में जितना हो सकेगा बच्चों याद करने का तरीका भी आपको बता बताऊंगी इसमें, जितना जहाँ से उसको ट्रिक के माध्यम से बैठ जाएगा उसको बैठा दूंगी वहाँ पे उस ट्रिक को, ठीक है। YAMINI ROY का पूरा जन्म, पूरा नाम क्या है? यामिनी रंजन राय। पूरा नाम क्या है बच्चों? यामिनी रंजन राय। चित्रकार YAMINI ROY के पिता का क्या नाम था? राम रतन राय भी क्या थे? जमींदार थे पेशे से। YAMINI ROY ने चित्रकला डिप्लोमा कहाँ से प्राप्त किया? Government college of art Kolkata से बच्चों। देखिए ये, ये जो मैंने जब वहाँ पे रीता प्रताप की बुक से पढ़ाया था तो इनको यहाँ इनके पिता ने भेजा था ना यहाँ पे, लेकिन यहाँ ये रह नहीं पाए क्योंकि ये लोग कला से प्रभावित थे। पहला भारतीय चित्रकार जिन्हें भारत सरकार ने पद्म भूषण से सम्मानित किया, कब किया बच्चों? तो YAMINI ROY को। और पहले पद्मश्री जो है इसको खासगीर पाए हैं और पद्म विभूषण आपके उन्नीस सौ चौवन में कौन पाया बच्चों? इसका कलर नहीं सही, थोड़ा गाढ़ा करेंगे तो ठीक है। उन्नीस सौ चौवन में आपके नंदलाल बोस को मिला है, ठीक है। फिर यही हम बता दे रहे हैं पचपन में इनको मिल गया, एक बार रिवीजन आपको कराएंगे। हाँ, पचपन में इनको मिला पद्म भूषण, ठीक है, इनको विभूषण मिला, इनको पद्म भूषण मिला। और फिर उन्नीस सौ वहाँ देखे थे आप लोग ना, सत्तावन में खास्तगीर को क्या मिला बच्चों? पद्मश्री, ठीक है, इनको खास्तगीर को मिला है, यहाँ लिख दे रहे हैं। बाकी आगे आपने देखा ही था कि वो वाला नंदलाल बोस को। फिर देखिए यहीं आ जाइए अट्ठानवे में देवी राय चौधरी, देवी प्रसाद राय चौधरी को मिला है विभूषण, ठीक है। ये पीछे का रिपीट करवा दे रहे हैं आपको। पहला भा, भारत ये तो हो गया। YAMINI ROY को पद्म भूषण सम्मान से कब से भी हो गया। अब YAMINI ROY ने चित्रकला शिक्षा किनके सानिध्य में रहकर सीखी थी? तो किनके बच्चों? अवनींद्रनाथ टैगोर के। YAMINI ROY की तुलना <clears throat> Henry माते से किसने की है? तो हमने बताया था हाइवो मेस्टिया ने की थी, इसने की थी इनकी। कौन सा भारतीय कलाकार स्वयं को पटुआ कलाकार कहना पसंद करता था? स्वयं को ही पटुआ कलाकार कहते थे यामिनी रंजन राय, ठीक है।
अब देखिए, हाँ जाइए, इसके बाद क्या है कह रहा प्रश्न आपसे, सॉरी इसको इधर से रहता है तो बच्चों कट जाता है। YAMINI ROY को राष्ट्रीय ललित कला अकादमी नई दिल्ली का फेलोशिप कब चुना गया बच्चों? 1955। जब इनको जो है पद्म भूषण मिला था, आगे आपने देखा है, तभी इनको जो है राष्ट्रीय ललित कला अकादमी नई दिल्ली का फेलोशिप भी चुना गया था, जब इनको पद्म भूषण मिला था। ठीक है, दोनों एक ही क्षण में कार्य हुए हैं, इसीलिए मैं कह रही थी कि जहाँ हो सकेगा आपको मैं मिला के सारी चीज़ें बताने का प्रयास करूँगी। YAMINI ROY किस समूह के संस्थापक थे बच्चों? शिल्पी चक्र कला समूह का। भारत का पिकासो किस कलाकार को कहा जाता है बच्चों? YAMINI ROY को। एम एफ प्राथमिक में देखिए, यहाँ प्राथमिक के एम एफ हुसैन हो गए। यहाँ सब चीज़ें जो है कहीं कहीं देखिए जो समझ में नहीं आए, यहाँ देखिए चीज़ें क्लियर की है। प्राथमिक कौन हो जाएंगे बच्चों? एम एफ हुसैन, इसीलिए इसको कोष्टक में कर दिया है। दिल्ली शिल्पी चक्र कला समूह की स्थापना कब हुई है? 25 मार्च उन्नीस सौ उनचास को भावेश चंद्र सान्याल ने। अगर यही भावेश चंद्र सान्याल नहीं रहते तब आपका कौन हो जाते? YAMINI रंजन राय वहाँ हो जाती, हो जाते हैं, ठीक है। ये देखिए, किस भारतीय कलाकार को एक प्रसिद्ध लोक कला के रूप में जाना जाता है? तो YAMINI रंजन राय। देखिए, कला आलोचकों ने <clears throat> प्रसिद्ध कलाकार को भारतीय ये इनको भारतीय पैगंबर कहा है, ठीक है। तो <clears throat> देखिए किसने कहा है पूछेगा तो आप क्या कहेंगे? कला आलोचकों ने कहा है। और देखिए राष्ट्र, यहीं एक आ जाएगा, राष्ट्रवादी कलाकार किसने कहा है बच्चों इनको? तब ये राष्ट्रपिता, ठीक है, राष्ट्रवादी आ जाएगा तो राष्ट्रपिता, इन्हें को महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता कहते हैं ना, राष्ट्रवादी यही कहेंगे ना इनको, राष्ट्रवादी महात्मा गांधी ही कहेंगे। तो राष्ट्रपिता के कौन है आपके? महात्मा गांधी है, ठीक है, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ही इनको राष्ट्रवादी कहेंगे, ठीक है। और देखिए हो गया, उधर उधर बता दिए, ठीक है। अब YAMINI ROY किस भारतीय कला आंदोलन से संबंधित है? यह आधुनिक है ना, समकालीन नहीं। किस भारतीय कलाकार के चित्रों की तुलना हॉलैंड के प्रसिद्ध कलाकार विसेंट वान गॉग, ठीक है, चित्र की तकनीक इससे की जाती है। कौन? ये उत्तर प्रभाववादी कलाकार आपके हैं विसेंट वान गॉग, ये भी जान लीजिए। सेजान, मैंने बताया था कि वो वहाँ से आया, जैसे उतरा, कहीं गाड़ी से उतरा हवा या फ्लाइट से उतरा, कहीं से उतरा, तो किस पे गया? अपने से सोने गया, अपने सेजने वाले स्थान पे गया है सोने वाले। तो देखिए उतरा तो उत्तर प्रभाववादी हो जाएगा, तो कौन प्रवर्तक है? सेजान वांग गांग, और वहाँ से आया, ठीक है, वहाँ से आया, उत्तर प्रभाववादी का बता दे रहे हैं पे। फिर पाल गागिन हो जाएंगे, ठीक है। तो क्या कहेगा? गुस्से में रहेगा, थोड़ा गाली वाली भी दे देगा, गुस्सा उसको आया जाएगा तो, क्योंकि उतनी दूर से उतरा है, उत्तर प्रभाववादी हो गया बच्चों, कहाँ गया वहाँ। अब देखिए YAMINI रंजन राय का प्रसिद्ध कलाकार किस रूप में है? किस भारतीय कलाकार और चित्रकला को लोक कला व आदि आदिवासी कला से प्रभावित था? ये कौन था? आदिवासी कला से प्रभावित थे, ये भी आएगा तो YAMINI रंजन राय थे बच्चों।
अब देखिए यहाँ कह रहा है, यामिनी रंजन राय ने कोलकाता ऑफ आर्ट किस अवधि की चित्रकला डिप्लोमा प्राप्त किया था? कब इन्होंने चित्रकला का डिप्लोमा प्राप्त किया था बच्चों? जब <clears throat> यही अठारह सौ सत्तासी में इनका जन्म देख लीजिएगा, तब इनको हम बताएंगे कैसे आप लोग याद रखें। देखिए हो गया ना इनका कितना है बच्चों, अठारह सौ कहाँ गया, हम्म नहीं हाँ जो डिप्लोमा जब लिया था इन्होंने तब का बता दें। हाँ यहाँ आ गया, यहाँ देखिए <clears throat> ये तीन मैंने जैसे उनका बताया, इनका राम किंकर का बताया था, <clears throat> थोड़ा गला बैठ गया, जैसे उनका बताया, हुसैन का बताया था ना बच्चों, हुसैन के बताया था कि बी बाईस की एज में वो होल्डिंग पेंटर कर रहे थे। कब? उन्नीस सौ, यही उनका पीछे का बता दूँ, उन्नीस सौ छत्तीस से रीता प्रताप में छत्तीस दिया था, इस बुक में उन्नीस सौ सैंतीस सैंतीस दिया था, ठीक है। और ये इस समय होल्डिंग पेंटर का काम कर रहे थे हुसैन, तो बाईस वर्ष के थे, तो इसी से इसको जोड़ के बताएंगे बच्चों, बाईस वर्ष के थे ना। तब फिर क्या हुआ, उन्नीस सौ इकतालीस में हुसैन, वहाँ नहीं बताए थे आपको, ये क्या करने लगे इकतालीस में बच्चों, फर्नीचर का कार्य कर रहे थे, फर्नीचर डिजाइनर का इकतालीस में हुसैन, ठीक है। अब ये हुसैन का बता दिए, तब ये उन्नीस सौ तीन हो गए बच्चों, उन्नीस सौ तीन से आठ तक। तब देखिए वहाँ जब सतासी से आएंगे तो इनकी उम्र कितनी रहेगी, आप लोग जोड़ लीजिए। जब वहाँ सत्तासी रहेगी तो चार उसमें हो, हो जाएगा, सत्ता हाँ, चार उसमें हो जाएगा और तीन चार तीन सात हो गया ना। और फिर <clears throat> देखिए सात हो गया, ये इधर का न, जो है नाइन्टी वन से हंड्रेड जोड़ लीजिए, ठीक है, हंड्रेड जोड़ लीजिए इसको, तो इत, कितने साल के हो जाएंगे आप लोग बताइए। ये लगभग हो जाएंगे नौ, यहाँ जोड़े हैं ना, तो नौ और दस हो जाएगा कितना, उन्नीस सौ बीस साल के ये भी रहेंगे, क्योंकि यही एज ही बच्चों की जो है डिप्लोमा डिप्लोमा लेने की क्या रहती है बच्चों, बीस उस के लगभग में ये भी रहेंगे, ठीक है। देखिए तब आप कैसे याद रहे, जब उनका जन्मदिन उनका याद रहेगा तब आराम से यहाँ आप पहुँच जाएंगे कि नहीं, कि उन्नीस सौ तीन से उन्नीस सौ आठ तक। जैसे हमने उनका वेंकटप्पा, किनका वेंकटप्पा का बताया था ना कि वेंकटप्पा वहाँ गए, ठीक है। पहले तो वो अपने वहाँ जहाँ मैसूर विद्यालय में पढ़ा, वहाँ यहीं शिक्षा ग्रहण की, फिर वहीं के राजा ने उन्हें प्रोत्साहित किया। पीछे की चीज़ें जोड़ के बताएंगे ताकि आपको पीछे की चीज़ें भी याद रह हो जाए। वो तो आपको आपने देखी ही थी, काफ़ी वीडियो लंबा भी हो जाएगा। तब फिर क्या हुआ बच्चों, वहाँ जब वो जो है यहाँ छः से लेकर नौ तक, वहाँ तक रहे थे ना, वहाँ पे कोलकाता में वहाँ ग्रहण किए थे उच्च शिक्षा नहीं, वही वाली शिक्षा जो अपने घर के पास ग्रहण किए थे। फिर वो जो मैसूर में, ठीक है, ये मैसूर में ग्रहण किए थे। फिर नौ से लेके नौ से लेके लगभग सोलह वाला तक, ठीक है, तब वो आ गए वहाँ पे कलकत्ता, यहाँ विश्वविद्यालय में ना आ गए, वहाँ गवर्नमेंट कॉलेज में वहाँ एडमिशन उन्होंने करवाया था उस कॉलेज में, ठीक है।
और उन्हीं उन्हीं ने कहा था, वहाँ के राजा ने प्रोत्साहित किया था कि आप वहाँ पे जाइए, शिक्षा ग्रहण कीजिए। तो वहाँ गए तो ऐसे देखिए ये भी कि <coughs> थोड़ा खांसी आ रही उन्नीस सौ बीस के लगभग एज में थे बच्चों, तभी तो ये शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, यहाँ पे डिप्लोमा ले रहे हैं। कहाँ पे बच्चों? कोलकाता में, ठीक है, ये कोलकाता आर्ट कॉलेज में 1903। और देखिए मैंने बताया था 1905 में जब ये वेंकटप्पा आए थे वहाँ पे, ठीक है, वेंकटप्पा आए थे बच्चों, तब तो ये आप इनके गुरु जो अवनी बाबू वहीं मौजूद थे ना, ये अवनी बाबू उसी समय कोलकाता के प्रिंसिपल उन्नीस सौ पाँच से पंद्रह तक बने हैं ना, ये तो आप लोग जानते ही हैं। चीज़ों को जोड़कर याद रखिए, कलाकार सारे और सारे के कितना डिप्लोमा कहाँ कहाँ किन्होंने किस सन में लिया, सारी चीज़ें आपको याद हो जाएंगी। देखिए मेरी कला वैसी है जैसे कोई बच्चा जिसे हर कोई गोद में उठा लेता है, यह कथन किसका है? तो YAMINI ROY का। और उनका तो मैंने बताया, अमृता शेरगिल का बताया था कि मैं कला को पूजती हूँ, और नंदलाल बोस का बताया था कला मेरे प्राण है, उनका बताया था रामकिंकर बैज का कि अगर कोई कलाकार कला बनाता उसके मन में उसके प्रति श्रद्धा न रहे तो वह देवी की मूर्ति तो बनाएगा, लेकिन उसके अंदर बैठा रहेगा राक्षस, ठीक है। तो इन लोग की सारी कथन आप लोग याद रखिए। अब राष्ट्रीय ललित कला अकादमी नई दिल्ली का फेलोशिप कलाकार किसको चुना गया? राष्ट्रीय ललित कला अकादमी का भी प्रश्न आता है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है बच्चों, ये सब आपका, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए किसको चुना गया, YAMINI RANJAN ROY को, ठीक है। सबसे पहले यहाँ जोड़ दिया है ना, देख लीजिए। इसीलिए जहाँ ये सबसे पहले आ जाएगा बच्चों, वो चीज़ें पूछी जाएंगी सबसे पहले वाला। आगे मैंने सबसे पहले बताया भी, पढ़ाया भी आपको है जो सब चीज़ें। पोर्ट्रेट ऑफ पेंटर लघु फिल्म डॉक्यूमेंट्री किस कलाकार के जीवन पर है? तो YAMINI ROY की, ठीक है। अब देखिए YAMINI ROY ने कहाँ से एक लिथोग्राफी प्रिंटिंग प्रेस में भी काम किया, कहाँ पे एक लिथोग्राफी प्रिंटिंग प्रेस में भी काम किया था? तो कलकत्ता में। कला आलोचक ने YAMINI ROY के चित्रण की तुलना किस पश्चिमी कलाकार से की थी? ये देखिए कला आलोचक ने इनको पैगंबर भी कहा था, ये भी याद, आप लोग याद रखिएगा। और बाकी जब ये राष्ट्रपिता को आप याद रखेंगे, ठीक है, राष्ट्रपिता को आप अलग कर दिए, इनको महात्मा गांधी तो राष्ट्रवादी इनको कह दिया, तो कला आलोचक तो यही कहेंगे ना बच्चों, इनको पैगंबर ही कहेंगे, ठीक है। ये चीज़ें आप लोग याद रखिएगा। प्रसिद्ध चित्रकार विशिष्ट वांकी किसने की है? आलोचकों ने की है तुलना, इनको उनसे, उनसे की है। केंद्रीय ललित कला अकादमी नई दिल्ली के फेलोशिप सदस्य कब चुने गए? कब चुने गए बच्चों? देखिए पचपन में जब ये पाए हैं पद्म भूषण, ठीक है, तभी इनको फेलोशिप भी चुने गए हैं। देखिए YAMINI ROY के जीवन पर आधारित डॉक्यूमेंट्री कब से क-, किसने निर्देशित की थी, कब की थी और किसने निर्देशित की थी? तो 1990 में। कब? देवदत्त राय ने। तो देखिए बहत्तर में तो मर गए बच्चों, ठीक है, इनके मरने के बाद 1990 में तभी देवदत्त राय ने इसको इनके फिल्म बनाई, ठीक है।
अब किस कलाकार ने अपनी कला में आदिम भारतीय संस्कृति की देशी पद्धति को अपनाया? देखिए 1975 में 1975 में देवी प्रसाद राय चौधरी आपके मरे और अट्ठारह सौ निन्यानवे में जन्म, ठीक है। और फिर देखिए पचहत्तर में आपके कौन मरा है बच्चों? आपके क्षितिनाथ मजुमदार भी मरे, ठीक है। और कब इनका जन्म हुआ है? अट्ठारह सौ इक्यानवे। हल्दर का मैंने बताया ही था कि अट्ठारह सौ नब्बे एक साल पहले इनका हल्दर का, और यही चौंसठ में ही मरे हैं, ठीक है। हल्दर, ये हल्दर जो है ये भी आप लोग याद रखिएगा, जोड़ के सबको चीज़ें। देखिए यहीं कई कलाकारों का हम बता देते हैं एक बार फिर। सात और साठ, ठीक है, साइलोस का सात और साठ हमने बताया था, साइलोस से सात, सात से जो गिनती आती है वो सात हो जाएगा और लास्ट में सात। यही जन्मदिन दो तीन लोग का बता दे रहे हैं ताकि आपको रिपीट हो जाए। शैलेंद्र नाथ डे का बच्चों कितना है? अट्ठारह सौ इक्यावन और इकहत्तर, ठीक है, उन्नीस उन्नीस सौ इकहत्तर है ये शैलेंद्र नाथ उन इक्यावन इसलिए कह रहे हैं कि ये जो शब्द मिल रहे हैं दोनों देखिए मिल रहे हैं कि नहीं, इक्यानवे इकहत्तर, ठीक है। और फिर देखिए इनका अवनी बाबू का आपका इसलिए कह रहे हैं, अब ये अवनी बाबू का लिख दे रहे हैं तब आप लोग देखिए देखिएगा। उन्नीस सौ इकहत्तर, अट्ठारह सौ इकहत्तर और ठीक है, और उन्नीस सौ इक्यावन, ठीक है, ये इनका। और शैलेंद्र नाथ डे का यही लिख रहे हैं बच्चों। देखिए सारा सबका हम याद करें, इनका दारागंज इलाहाबाद है शैलेंद्र नाथ डे का, और इनका जोरा शांको है। स्थान बता, देवी प्रसाद राय का हमने बता दिया ताज हट, देवी का ताज इतना सुंदर है कि पश्चिम बंगाल के आगे से भी सुंदर है, पीछे से ताज हट, ताज हट पश्चिम बंगाल में है बच्चों इनका, देवी प्रसाद राय चौधरी का। शैलेंद्र नाथ डे का देखिए यही लिख रहे हैं अभी। तो देखिए जो इनका अट्ठारह है ना, तो अट्ठारह सौ सॉरी अट्ठारह सौ इक्यानवे ए, देखिए उल्टा लिख दे रहे हैं, इसको मिटा दे रहे हैं। ये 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 अवनी बाबा का है बच्चों ना, तो हाँ अट्ठारह, हाँ यही सही है, अट्ठारह सौ इक्यानवे हमने सोचा उल्टा लिख, अट्ठारह सौ इक्यानवे ही और उन्नीस उन्नीस सौ इकहत्तर। देखिए अट्ठारह सौ इकहत्तर इनका है तो उन्नीस सौ इकहत्तर इनकी मृत्यु है। तो देखिए मिल रहा है कि नहीं, इक्यानवे इकहत्तर इनका है, ठीक है, इक्यानवे इकहत्तर और इकहत्तर इक्यावन, इक्यावन इसको कहेंगे, इसको इक्यानवे, इक्यावन इनका है अवनी बाबू का। तो इस तरह आप लोग अगर चीज़ों को जो, और देखिए इनका किनका हम बताए थे, सो सोमनाथ और का शंखों का, ठीक है, शंखों का हमने बताया आपको। देखिए चीज़ों को जोड़ो, सोलह शंखों, ठीक है, सोलह शंखों बताया कि नहीं, और उनका तो बता दिया है। पीछे आप लोग जन्मदिन देख लीजिए, मैंने बहुत अच्छे तरीके से सब चीज़ें बता दी। यामिनी राय ने किस प्रसिद्ध चित्र को गगनेंद्र नाथ टैगोर ने कोलकाता की प्रदर्शनी में खरीदा था? गगनेंद्र नाथ ने बच्चों, ये ऊपर का नहीं पढ़े क्या? हाँ, किस चित्रकार ने अपनी कला में आदि में तो हो गया। भारतीय चित्रकला में पुनर्जीवी विचारधारा को पुनर्जीवी, जैसे लोक कला को जीवित किए थे ना, तो कौन है? YAMINI ROY है। अब देखिए गगनेंद्र नाथ ने किस इनके चित्रों को खरीदा था, कौन सा चित्र था बच्चों? माँ और शिशु। और उनका सबसे प्रिय चित्र कौन था बच्चों? हुसैन का जमीन, ठीक है, जमीन सबको ये चीज़ें आप लोग। और वेंकटप्पा का अंतिम चित्र कौन था बच्चों? इनका सूर्यास्त, ठीक है सब। और ये यही हो गया। देखिए क्या सहायक पद पर कब तक कब रहे हैं बच्चों? YAMINI ROY college of art Lahore के निदेशक पद पर कब तक कब तक रहे हैं, कब से कब तक रहे बच्चों, कार्यरत रहे हैं? तो वर्ष उन्नीस सौ उनतीस से उन्नीस सौ छत्तीस तक। कितने दिन रहे बच्चों? देखिए सात वर्ष तक, सात वर्ष तक रहे हैं ना यहाँ पे, देख लीजिए यहीं से सिक्स ए हो गया और एक इसमें जोड़ दिए तो सेवन वर्ष तक रहे हैं। तो देखिए उन्नीस सौ उनतीस में, ठीक है, ये इन ये जब रहे हैं यहाँ लाहौर में रहे हैं सहायक पद पर, तब आपके देवी राय प्रसाद राय चौधरी, देवी प्रसाद राय चौधरी भी कहाँ पर रहे हैं? आपके मद्रास में, ठीक है। इन्हीं दोनों एक ही सन में रहे हैं, लेकिन ये सात ही वर्ष रहे हैं, ये काफ़ी लंबा तक रहे हैं, सत्तावन तक रहे। अब देखिए हो गया ना, किस चित्रकार की चित्रकला बांकुरा जिले के कला शैली का प्रभाव है? तो YAMINI रंजन राय का है। किस चित्रकार की कला अमेरिकी कला की मैं मैं कला से काफ़ी प्रभावित थी? तो YAMINI ROY की थी। महात्मा गांधी ने आराम YAMINI ROY को क्या कहा, वही मैंने जो आगे बताया है, राष्ट्रपिता राष्ट्रवादी। तो देखिए ईसा मसीह के जीवन पर कौन बनाता था, तो इसकी श्रृंखला भी हमने सारी बता दी। YAMINI ROY के चित्रण का मूल विषय क्या था? बंगाल के लोग। YAMINI ROY की तुलना किस फाविस से की जाती थी? निर्माती से। YAMINI ROY की चित्रण के प्रमुख तकनीक क्या थी? टेम्पेरा थी, ठीक है, ये भी आप लोग। किस भारतीय चित्रकार की चित्रकला कालीघाट से काफी प्रभावित थी? तो YAMINI ROY की। YAMINI ROY की ख्याति किसके, अब इसमें कुछ बताने लायक है नहीं तो रुकेंगे नहीं, पढ़ते जाएंगे। YAMINI ROY की चित्र शैली कैसी प्रतीक होती है? अब आप तो बच्चों की कला तो उन्होंने कह दी थी कि उसको कोई गोद में उठा ले, तो लोग कलाकार हैं ये। अब ये हो गया बच्चों। अब देखिए इनकी यामिनी, YAMINI रंजन राय ने किस श्रृंखला का चित्रण टेम्परा तकनीक में किया है बच्चों? अब देखिए बता रहा है किस तकनीक का टेम्परा तकनीक में किस चित्र श्रृंखला का किया है। ईसा मसीह श्रृंखला, कृष्ण और राधा श्रृंखला, ठीक है, किसमें किया है बच्चों? चित्रण टेम्पेरा में किया है, ठीक है। विख्यात चित्रकार YAMINI ROY का निधन कब हुआ? उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ है। तो आगे हमने बता ही दिया है सारे कलाकारों का लगभग। प्रमुख चित्र श्रृंखलाएं क्या है? ईसा मसीह चित्र श्रृंखला, राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली, कृष्ण और राधा चित्र श्रृंखला, कागज पर टेम्परा राष्ट्रीय। इनका देखिए जो है अब यही बता रहे हैं आपको, जैसे मैंने क्षितिनाथ मजूमदार को आपको बताया था, उनका क्या था बच्चों? लक्ष्मी, ठीक है। लक्ष्मी किस माध्यम, यही कागज़ और टेम्परा में ही था। तो मैंने कैसे बताया था कि घर में कैलेंडर आपके घर में किस किस चीज़ का रहता है, कैलेंडर तो आपके कागज़ का ही बना रहेगा। तो देखिए हाँ, इनके कृष्ण और राधा भी श्रृंखला कागज़ पर जो राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा। माँ और शिशु बच्चों, माँ और शिशु, शिशु को माँ के क्या लगाती है? तेल लगाती है ना, बचपन में मालिश उसी से करेगी ना, तो माँ और शिशु का माध्यम क्या हो जाएगा बच्चों? तैल हो जाएगा। राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली। प्रमुख चित्र क्या है? बनारस घाट कागज़ पर टेम्परा है। अब बनारस घाट तो देखिए इन्होंने भी बनाया। बिल्ली और झींगा, बिल्ली और झींगा बच्चों कागज़ पर टेम्परा है भी है। देखिए आपको मैंने चित्र वहाँ पे दिखाए थे, बिल्ली ऐसे मुंह में मछली को दबाए हुए थी, ठीक है। वही झींगा मछली हो गई ना। मछली की कई वैरायटी होती है, रोहू झींगा सब यही सब है। ये झींगा यहाँ लिख दिया गया वही मछली को। राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली। संथाल नृत्य कागज़ पर टेम्परा। देखिए संथाल लोक लोक नृत्य आ जाएगा तो तब किसका हो जाएगा बस बच्चों? हलदर का हो जाएगा, हलदार का, ठीक है। और संथाल परिवार तो आपको सबको पता, हराम किंकर बैस का। और संथालों का बसंत उत्सव हो जाएगा बच्चों, तब बसंत हो जाएगा, तब किसका हो जाएगा? तैयब मेहता को हमने बताया, यहाँ भी था यहाँ भी था, तो बसंत हो जाएगा। और लोक नृत्य क्या होगा? इनको कवि कलाकार भी हलदर को कहा। कवि कैसे गाएगा कोई काम जल्दी, इनको हलदर को हमने जल्दी बना दिया था। इनके सारे चित्र मैंने जल्दी से याद करवा दिया था। बस यही अकबर एक निर्माण कार्य भी करेगा तब भी जल्दी करेगा, ठीक है। और जो है जितने भी फ्लेम ऑफ म्यूजिक मधुरता की स्मारक भी जल्दी ही वहाँ जलेगा। तो देखिए इनको जल्दी बना दीजिए हलदर को। देखिए सारे कवि कलाकार भी उसी में आ जाएंगे। इनको कवि कैसे गाना गाएगा, कवि जल्दी ही कार्य करेगा। तो इनकी उपाधि भी जो मिली है सारी भी आपको याद हो जाएगी बच्चों। कागज़ हाँ ये हो गया संथाल वाला, इनका हो गया राष्ट्रीय आधुनिक कला नई दिल्ली में। संथाल कन्या भी इनका है। देखिए संथाल वाले में बड़ा कंफ्यूजन रहेगा, कई लोगों ने ये चीज़ें बनाई है। बोर्ड पर टेम्परा राष्ट्रीय, देखिए केवल यही <clears throat> देखिए यही चीज़ें शायद आप सबकी अलग रहे जो माध्यम हो, बाकी सब तो उन लोगों ने वही बनाया है। तीन पुजारिन देखिए इन्होंने भी बनाया है। तीन पुजारिन आपकी अमृता शेरगिल का भी आ जाता है, रहता कि नहीं वहाँ पे। एक कलाकारों ने कई चित्र बना दिए हैं, बाकी परीक्षा में एक ही कलाकार आए तो बेटर है। अब देखिए क्या है कह रहा है, इसको हम नीचे लाते हैं। देखिए कागज़ पर टेम्परा राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली में वो है। तीन स्त्रियां हैं और टेम्परा राष्ट्रीय, इनका भी सब आधुनिक में है। अमृता शेरगिल का तीन मृदंग वादक, ठीक है, तीन मृदंग वादक, तीन स्त्रियां, कृष्ण और बलराम। अब देखिए कृष्ण और बलराम इनका बहुत फेमस चित्र है। काला घोड़ा, हमने काला घोड़ा का चित्र के सहित आपको बताया था। तो कृष्ण तो ठीक है यहाँ तक। अब ये बलराम जब आप लिख रहे हैं, ठीक है, यहाँ लिखेंगे यामिनी, ठीक है। तो देखिए यामिनी और यहाँ राम मिल रहे हैं कि नहीं, यामिनी राय और जो है बलराम, राय और बलराम, ठीक है। यामिनी राय, राय यहीं लिख देंगे, यही भी देखिए राय लिख देंगे, क्या हो जाएगा, राम और बलराम, ठीक है, राय और बलराम, ठीक है। तो देखिए ये जब आ जाएगा कृष्ण और बलराम तो इनको ही यामिनी राय को, जैसे मैंने उनका बताया था आ, क्या ब्रह्मचारी, ठीक है, ब्रह्मचारी जब बताया तो किसी को आप मत याद रखिए, ये तो पुरुष है ना यामिनी राय, कभी कभी इनके तरफ आपको तो अमृता जो है स्त्री है और ऊपर से वधू का श्रृंगार भी उनका है, तो श्रृंगार अगर कोई स्त्री कर लेगी तो क्या ब्रह्मचारी, ब्रह्मचारी उसी से जुड़ेगा। तो देखिए एक हो गया ब्लैक हार्स हो गया बच्चों, काला घोड़ा इसी को कहा गया है। ये देखिए कैनवास पर टेम्परा है भी, देखिए कोई अगर ये तीन मृतक, ये बलराम भी भगवान के रूप हैं, वो क्या है बच्चों, रा, राष्ट्रीय आधुनिक दिल्ली, कागज़ पर टेम्परा है, ठीक है, इनका जो है जहाँ संग्रहित है। काला घोड़ा आपने देख लिया, राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली में, ये ये भी वही है। मैन विथ ए बर्ड कागज़ पर टेम्परा भी, राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली। बुल, बुल तो बहुत लोगों ने बनाया, कुलकर्णी बनाया, सुलिन दास ने बनाया है और राघव कनेरिया का तो बुल फेमस है, लेकिन यही अगर यही इनका माध्यम केवल अलग इनको करेगा बच्चों, ठीक है। बुल सब लोगों ने बनाया, लेकिन यही माध्यम ही सबके चित्रों को अलग करेगा। ये हो गया यहाँ पे, हाँ यहाँ पहुँचे थे बुल। अब देखिए राष्ट्रीय आधुनिक कला नई दिल्ली, बाघ और रानी बोर्ड पर टेम्परा, राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली में। क्रॉस और ईसा, इन्होंने ईसा मसीह पे बहुत चित्र श्रृंखलाएं बनाई है। तो क्रॉस और ईसा मैंने चित्र श्रृंखला आपको बताई दी, इनकी सारी बता भी दी है। क्रॉस और ईसा कागज़ पर टेम्परा, राष्ट्रीय आधुनिक। अब देखिए ईसा मसीह भी प्रभु के ही रूप है, इनको भी बना दिया कागज़ पर टेम्परा। और केवल वही देखिए आपका जो माँ और शिशु था वही ताल तैल में था बच्चों, बाकी सब देखिए कागज़ पर देख ही रहे हैं आप, सारे चित्र आपको कागज़ पर टेम्परा ही दिख रहे होंगे। देखिए यहाँ भी है, देख लीजिए सारे चित्र, इसलिए मैं यहाँ पे आपको दिखा रही हूँ कि देखिए सब कागज़ पर टेम्परा में है, केवल वही माँ और शिशु जो दिखाया था वही जो आपके वो तैल माध्यम में था, ठीक है। ढोलकिया, ढोलकिया इनका भी है, ड्रमर, ड्रमर ढोलकिया आपके उनका हुसैन का भी है, तो दोनों लोग को याद रखिए। कला दीर्घा नई दिल्ली, ठीक है। सीटेड वुमेन, ये क्या है, सीटेड वुमेन बच्चों क्या है, कागज़ पर जल रंग, राष्ट्रीय वाला है, अलग है। अब देखिए, अब देखिए एक बार सीटेड वुमेन कागज़ में जल, कागज़ में जल रंग बना दिए हैं, देख लीजिए एक। और यही फिर यही चीज़ फिर आ गए हैं, दोनों एक जगह संग्रहित है, लेकिन ये सीटेड वुमेन फिर क्या बनाए हैं, कपड़े पर टेम्परा में, ठीक है। Mother on and child canvas पर टेम्परा, यही मदर और चाइल्ड देखिए यहाँ कैनवास पर टेम्परा में कब बनाए हैं, 1932 में, 1932 में है आपका यहाँ पे। तो आप इनका अमृता शेरगिल का जो है जिप्सी गर्ल भी आप लोग याद रखिए। क्या याद रखेंगे, देखिए पेन पता नहीं क्या हो जाती है कभी कभी, अब ये बंद ही कर दिए, काम ही करना।
अच्छा ठीक चले। जिप्सी गर्ल भी बच्चों इसी समय बनाया है। देखिए आधे शब्द लिखाएंगे, अब नहीं लिखाएंगे। हाँ, जिप्सी गर्ल भी, जिप्सी गर्ल भी इन्होंने यही 1932 में बनाया, जब इन्होंने अमृता शेरगिल का, क्योंकि वो पूछा जाता है बच्चों बहुत। और देखिए माँ और बच्चा, ठीक है, कपड़े पर टेम्परा, देखिए यही मदर और चाइल्ड, ठीक है, मदर और चाइल्ड किस पे बना दिया बच्चों, कैनवास पर, वो 1932 में। फिर और माँ और बच्चा फिर बनाया, ठीक है, वही मदर और चाइल्ड हिंदी इंग्लिश, उसका वो इंग्लिश में हो गया, हिंदी में। तो यही देखिए कपड़े पर टेम्परा हम कब बनाया बच्चों, 1930 में बना दिया। देखिए राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा ये भी संग्रहित है। और देखिए माँ और शिशु, फिर वही चीज़, देखिए यहाँ टेम्परा है कागज़ पर, फिर यही कपड़े पर टेम्परा 1930 है। फिर यहीं आ गए माँ और शिशु बच्चों, तो ये किस पे बता बना दिया। देखिए माँ और शिशु अलग है कि नहीं, शिशु जहाँ आप आएगा वहाँ तैल लगा दीजिएगा। अब यहाँ देख लीजिए आप लोग, तीन चीज़ें यहाँ पे दी हुई हैं। एक जो है चाइल्ड हो जाएगा, तब किस पे हो जाएगा, चाइल्ड हो जाएगा तो कैनवास में 1932 में बनाया है, और माँ और बच्चा 1930 में बनाया है। बच्चा 30 हो जाएंगे, पहले बच्चा आएंगे तब इसके बाद चाइल्ड आएंगे। देखिए ये पहले 30 आया तब 32 आया। फिर आ जाइए यहाँ पे, तो ये माँ और शिशु हो जाएगा, राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा। कृष्णा और यशोदा कैनवास पे तैल में, ये भी माँ है, देखिए ये भी कृष्ण और यशोदा भी माँ और पुत्र है ना, तो इनका भी माध्यम देखिए वो भी यही है। राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा है। पुजारिन, एक तीन पुजारिन वहाँ दिखाए थे आपको आगे, फिर पुजारिन भी हो गया। दो दो चित्र थोड़े नाम अलग अलग इनके हैं। टेम्परा, राष्ट्रीय आधुनिक कला नई दिल्ली, ठीक है, टैगोर और गांधी, बोर्ड पर टेम्परा, इसको बोर्ड पे बनाए हैं, किसको, टैगोर को, ठीक है। अब देखिए बाकी टेम्परा है, देखिए गणेश जननी, कागज पर क्या है, गणेश ग्वास, गणेश को कागज पर ग्वास पे बनाए हैं, गणेश गणेश को ग्वास से याद रखिएगा, ठीक है। राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली। कृष्ण और बलराम किस पे बनाया है बच्चों, ये देखिए कृष्ण और बलराम जब आ जाएंगे, क्योंकि ये प्रभु के रूप हैं, तब इनको भी कागज पे बना देंगे, ठीक है। और 1900 कब बनाया है, जब ये जो है ये मदर चाइल्ड बनाया है, जब अमृता शेरगिल ने, अमृता शेरगिल से आप लोग ज़्यादा याद रखेंगे क्योंकि वो जो बहुत फेमस कलाकार, उनसे भी प्रश्न आते हैं, इनसे भी आते हैं। बाकी YAMINI ROY, अमृता शेरगिल जितने बंगाल के कलाकार हैं सब जरूर ही राष्ट्रीय आधुनिक, तो इनका उनका याद रहेगा। जिप्सी गर्ल फेमस है बहुत, अक्सर सबके जुबान पे रहता है। तो उन्होंने जब जिप्सी गर्ल 1932 में बनाया तब इन्होंने भी कृष्ण और बलराम बना दिया। गोपिनी कागज़ पर टेम्परा, गोपनी बच्चों पूछा जाता है, ये चित्र गोपनी वाला, तो क्या बताएंगे आप लोग कागज़ पर। देखिए अब जब गोपनी लिखेंगे, मैं चीज़ों को जोड़ के आपको बताती हूँ। गोपनी लिख रहे हैं, ठीक है, तो देखिए गोपनी जब लिख रहे हैं तो यहाँ कागज़ लिख दीजिए, ग लिख दीजिए, ठीक है, कागज़ लिख दीजिए। अब पेन नहीं चल रही है, देखिए ग से इसको कागज़ को मिला दीजिए और ग और कागज़, ठीक है, कागज़ पर टेम्परा कब बनाया? जब ये वहाँ पे लाहौर में जो है वहाँ पे वहाँ रहे हैं पद पर, तभी इन्होंने बाउल ग्रुप ग्रुप कब बनाया है? का बाउल डांस उनका खास गेर का बाउल ग्रुप किसका है? कागज़ पर टेम्परा उन्नीस सौ इकतीस में। बाउल साधु भी है, बाउल ग्रुप भी है, बाउल कागज़ पर टेम्परा। बंगाली महिला कागज़ पर। अब बंगाली महिला जब आ जाएगी बच्चों, बंगाल में किसका है? जल रंग है ना प्रसिद्ध है, जल और वास है। तो पंचवटी में पंचमटी में, पंचवटी में स्वर्ग मृग किसका है? ये भी तो जो है पंचवटी में जो राम जी से संबंधित है। बाकी ये पालित मृग हो जाएगा जब लिखा नहीं रहा पेन से, मृग जब हो जाएगा बच्चों तब किसका हो जाएगा? कभी कभी कुछ हो जाता है इसमें गड़बड़ी। तो ये क्षितिनाथ और इनका पंचवटी में स्वर्ण मृग हो जाएगा। किनका? इनका, क्योंकि ये भी राम से संबंधित, कृष्ण राम और ये भी बनाए हैं, तो पंचवटी में स्वर्ण मृग इनका हो जाएगा बच्चों। बाकी इनकी यही खासियत थी, आपने देखा ही है कि ये जो है चित्र इनके जो है मैंने पढ़ाया है कि चाहते तो बहुत पैसा कमा लेते, लेकिन इन्होंने चित्र कितने बेच बेचे थे? साढ़े तीन सौ रुपये में इनके चित्र बिके थे। वो आपको मैंने बताया था रात रीता प्रताप के बुक जब पढ़ाई थी। तो यही हमारा वीडियो समाप्त होता है बच्चों। आज का वीडियो जो है मैं कुछ इसमें पीडीएफ जोड़ने वाली थी, लेकिन समय नहीं मिला, मैं YAMINI ROY को ही केवल, बाकी जितने भी कलाकार दोबारा मैंने पढ़ाए हैं तो उसमें मैंने कुछ बुक या किसी की जन्म स्थान कुछ जोड़ के बताया है। लेकिन आगे जब मैं उनको सूजा को पढ़ाऊँगी बच्चों, तो उसमें कुछ पुस्तकें जो जर्मन दार्शनिक की कुछ वक्तव्य जो उन्होंने कहे हैं, परिभाषाएं दी है, वो मैं आपको जोड़ के बताऊंगी, क्योंकि कभी समय नहीं मिलता तो वो चीज़ें हो नहीं पाती हैं। धन्यवाद आप सभी का। आप लोग मेरे वीडियो को शेयर करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोग सब्सक्राइब करिए। जैसे आप लोग सब्सक्राइब की संख्या बढ़ा दी तो मैं भी अपने <laughs> जो है बताने के तरीके और भी अच्छे से बढ़ाऊंगी बच्चों, क्योंकि देखिए जब हमारे सब्सक्राइबर बढ़ेंगे तो हमारा जो है उत्साह बढ़ेगा। ठीक है बच्चों, तो देखिए जितने हमारे सब्सक्राइबर हैं वो तो पूरे हमारे वीडियो को वॉच कर रहे हैं, और साथ में कुछ लोग जो ऐसे भी हैं जो वीडियो को सब्सक्राइब ही नहीं किए हैं, लेकिन वो भी लोग भी थोड़ा उन लोगों से भी हमारी उम्मीदें हैं कि वो हमारे वीडियो को लाइक और, और उसको सब्सक्राइब करके देखें। तो ठीक है बच्चों, धन्यवाद।